हेलो एब्रिवन, भाई बेन के इस पवित्र त्योहार रक्षा मंदन के आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है और आज इसी मौके पर मैं बनाने जारी हूँ एक ऐसी टेस्टी मिठाई जो किवल 15-20 मिनट में बनकर तयार हो जाती है तो चलिए जलती से स्टार्ट करते हैं इस मिठाई को बनाना तो इंस्टेंट मिठाई बनाने के लिए मैंने यहां पर लिए 200 ग्राम पनीर और 400 ग्राम मैंने यहां पर खोया लिया यानि मावा लिया तो चलिए पहले पनीर को हम ग्रेट कर लिते हैं इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहां पे खोया जो है ना कल रात कोई बना कर तयार कर लिया था और बहुत देर होगी थी रात को इसलिए मैं पनीर नहीं बना पाई से रोस्ट कर लोंगी पनीर और मावा से बनने वाले मुह में घुल जाने वाले यह लड़ों इतने आसान है ना बनाने कि कोई भी इन एक बार में एकदम पर्फेक्ट तरीके से बना कर तयार कर सकता है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि 15-20 मिरट में यह बन कर तयार हो जाते आठ से 10 मिनट तक हम दीमी आज पर इसे ऐसे ही लगातार भूनते रहेंगे ताकि जो यह मावा है खोया है यह अच्छे से भून जाए और लो फ्लेम पर हमें इसे भूनने है फ्लेम अगर हम टेज कर लेंगे ना तो एकदम से यह जल जाएगा सारा का सारा तो इसलिए गैस की फ्लेम का थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है दस मिनट हो गए है मुझे मावा को इसी तरीके से भूनते वे और जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसका हलका सा कलर भीना चेंज हो गया थोड़ा थोड़ा जना मुझे कुछबू भी इसकी आने लगी है तो मैंने 1.500 ml दूद और यह जो मैंने दूद डाला है यह फुल फैट मिल्क है और इसमें अब मैं डाल दूँगी दो से तीन बड़े चमच शुगर पाउडर तो चीनी को मैंने पहले मिक्सिजार में पीस लिया था और उसके बाद मैंने इसका पाउडर बना के इसमें डाल दिया त इन सबी चीजों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद हमने इसमें डालना है पनीर जो हमने पहले से ही ग्रेट करके रखा हुआ था तो चलिए अब पनीर को खोया के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लगातार ऐसे ही मिक्स करते रहेंगे जब तक ये गुथेवे आटे के समान एकदम गाड़ा ना हो जाए तब तक हम इसे लो फ्लेम पर इसी तरीके से बार-बार हिलाते रहेंगे अगर हमने बीच में इसे छोड़ दिया ना हिलाना तो ये नीचे से मतलब चिपक जाएगा और हमारे जो लड़ू है ना वो खराब हो जाए अच्छे से नहीं बनेंगे तो इसे लगातार इसी तरीके से हम चलाते रहेंगे जब तक ये एकदम थिक बैटर इसका बनना जाए और ये गाड़ा होना शुरू हो गया है और मैंने अब गैस की फ्लेम को कर दिया है बंद और अब हम इसे ठंड़ होने देंगे और जल्दी लडड़ को दना नोर मावा गैसे भाट सकता बाकिक बात आकर शुरण को सब्सक्राइब अगर पिरों फैलने चलड़ा इसी जाल शुरू का ये गया ये माट है ।कलु में प्लेट अधा अभी द्फितल हो दो खाल लू बड़के हैं ये ये, ये, ये ओने उने हॉना शु मिक्स रूह साथ अब दो आपको पत्सद्ग हो जो पर बना कर तैयार कर सकते हैं तो क्यों है, नंहों कितना आसान इन लड़ों को घर पर बनाना और एक बार में ही आप इन लड़ों को परफ़ेक्ट तरेके से घर पर बनासकती हो, वो भी बिल्कुल बेसिक सामान से, जो भी हमारे घरों में होता है, के वहले दो इंग्रीडेट्स यह हमने इसे बना कर तैया बहुत ही कम टाइम में हमने इसे बनाया है तो इस फेस्टिवल सीजन एक बार तो यह लड़ू ट्राइ करना बनता ही है तो आप भी इसे ट्राइ करना आपको यह खूब पसंद आएंगे वैसे मैंने जो यह लड़ू है बहुत ही सिंपल तरीके से बना कर तयार की हैं अगर आपको थोड़ा सा कलर पसंद है इन लड़ू में तो जब हमने रोज इसेंस डाला था ना बैटर में तब आप वहाँ पे दो से तीन बूंद रेट कलर की डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें बैटर के साथ तो आपके लड़ू है वह हलके पिंक कलर के बन जाएंगे और देखने में बहुत ही सुंदर लगेंगे और अगर आपको कलर नहीं पसंद खाने में तो आप इस तरीके से बिल्कुल तरीके से यह लड़ू बना कर तयार कर सकते हैं और हमारी जो लड़ू का डबबा है यह पैक कर लिया है रक्षा बंदन के लिए और थोड़ा सा लड़ू और बजगे थे तो मैंने उसे प्लेट में रखकर इस तरीके से सजा लिए उपर से लगाया है पिस्ता और चांदी का वर्क तो यह देखे एक दम मुह में घुल जाने वाले पी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूला बाबाई